बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Students, class 8 countdown mathematics chapter number 12 exercise 12A question number 14 हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 14 में कह रहा है कि Shazia sells 25x square plus 5x plus 5 flowers in one day. एक दिन में शाजिया ने जो फ्लावर्स बेचे वो उसने दिए, और वो कह रहा है if she sells the same number of flowers each day for rupees 5x each. एक फ्लावर के उसने आपको प्राइस भी बता दिए, जो टोटल फ्लावर उसने एक दिन में बेचे वो भी बता दिया, और एक फ्लावर कितने का सेल किया वो भी बता दिया। ओके, फिर how much money she will have at the end of 5 days. तीन चीज़ें इस क्वेश्चन के अंदर हैं। एक, जो फ्लावर्स वो दिन में बेचती वो, और हर फ्लावर के प्राइस, और इसके अलावा तीसरी चीज़ है कि कितने डेज तक जो प्राइस उन फ्लावर्स की जो उसने बेचे वो निकालने हैं, 5 डेज़ के निकालने हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि she sells flowers in one day. एक दिन में कितने फ्लावर्स वो बेचती है, वो है twenty five x square, twenty five x square plus five x plus five. Okay, आगे चलते हैं। She sells flowers in 5 days की बात है जी, इन 5 डेज। तो क्या करेंगे, ये एक दिन के फ्लावर्स हैं, इसको 5 से मल्टीप्लाई कर लेंगे। 5 multiply by twenty five x square plus five x plus five, ठीक हुआ। अच्छा, अब अगर आप इसमें एक चीज़ देखें, ये जो आपके एक दिन के जो फ्लावर्स ने बेचे इनमें 5 कॉमन है, इसमें भी 5 है, इसमें भी 5 है, इसमें भी 5 है, तो ये 5 हम, ये 5 तो 5 डेज़ का वैसे का वैसी, इसमें से 5 कॉमन ले लेते हैं, 5 बाहर आ गया, क्या बचा सर, ये 5 बाहर चला गया तो ये फाइव एक्स स्क्वायर, ये 5 बाहर चला गया, ये अकेला एक्स रह गया, और ये 5 बाहर चला गया तो यहाँ 1 रह गया। अब 5 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे हो जाएगा 25 और five x square plus x plus one. ये वो फ्लावर्स हैं जो उसने 5 डेज में सेल किए। अब उसने प्राइस भी दिए हुए हैं ईच फ्लावर के, price of each flower. Total flowers कितने बेचे 5 दिनों में, वो ये हैं, ठीक है, इतने फ्लावर्स उसने सेल किए। प्राइस ऑफ ईच फ्लावर क्या है, फाइव एक्स। एक फ्लावर के प्राइस ये हैं, तो इतने फ्लावर्स के प्राइस कितने होंगे, price of, price of 25 into five x square plus x plus one flowers.
क्या करेंगे? जैसे हमें पता है, अगर मैं आपसे कहूँ कि आपने एक चीज़ है जिसके प्राइस हैं फिफ्टी रुपीज़, ठीक है, और आपने एक, एक, एक प्रोडक्ट का प्राइस है फिफ्टी रुपीज़ और आपने ऐसी टेन चीज़ें बेच दी, टोटल टेन चीज़ें बेच दी, तो मैं आपसे पूछूंगा आपने टोटल कितने पैसे अर्न किए। तो आप क्या करेंगे सर, जो एक के प्राइस हैं वो उसको मल्टीप्लाई कर देंगे टेन से, तो आपके पास आ जाएगा फाइव हंड्रेड। ये क्या है, ईच प्रोडक्ट के प्राइस और ये जितनी क्वांटिटी आपने, जितनी क्वांटिटी आपने सेल की, जितने प्रोडक्ट आपने सेल किए। इसी तरह यहाँ भी क्या करेंगे, इतने फ्लावर्स बेचने के हम क्या निकालेंगे प्राइस। एक फ्लावर के प्राइस क्या है फाइव एक्स, मल्टीप्लाई कर देंगे जितने फ्लावर्स टोटल सेल हुए, twenty five into five x square plus x plus one, multiply करते हैं। ट्वेंटी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे हो जाएगा one twenty five x into five x square plus x plus one. ये टोटल जो उसने बेचे फ्लावर्स फाइव डेज में उनके प्राइस हैं रुपीज़ में है, तो यहाँ लिख देंगे rupees one twenty five x into five x square plus x plus one. ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कंप्लीट हो गया। इसको देख लीजिए बेशक गौर से आप लोग।